Hey everyone, welcome again to your own channel My Passion Teaching. So, कल हमने Permutation और Combination का चैप्टर भी क्लियर कर लिया था। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Binomial Theorem. सो, इसको पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि why we use binomial theorem. Let's take some examples. As you know, a plus b whole square is equal to a square plus 2ab plus b square. A plus b cube a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube. Now what about a plus b whole power 4? Can you know the answer? Let's see. A plus b whole square, a plus b whole square. Let's try this trick also here. Now what about when I say a plus b power whole 5? How you solve it? So binomial theorem जो है वो इसके लिए ही, जैसे अगर आपके पास टू थ्री फोर यहाँ तक तो आपको फॉर्मूले याद है, लेकिन इसके आगे जो टर्म है उनको एक्सपेंड करना पड़ जाए आपको, तो आप कैसे सॉल्व करोगे? तो उसके लिए Binomial Theorem का ये फॉर्मूला बनाया गया है। That's why we use binomial theorem. Even in cases where three terms involve, we take two terms in one and then one, then again is expand with binomial theorem. Okay, so इसका क्या होगा, आपके पास फाइव है, according to this, this is your binomial theorem. यहाँ पे मैंने एक्स वाई लिया हुआ है, no change. So N C zero, N C zero that is your combination, जो हम पिछले में क्लियर कर चुके हैं। What is combination? ठीक है, N C zero X N plus N C one, फिर यहाँ पे ऐड हुआ one, x raise to power n minus one, n minus one and y add हो गया। अब यहाँ पे plus N C two x raise to power n minus two and y square plus so on and तक जाएगा एन सी एन, और x raise to power n minus one zero हो जाएगा तो वो हो जाएगा, और वाई पावर एन। ठीक है, this is your binomial theorem. अब फाइव के लिए अगर आपको निकालनी हो तो five is your n here, five C zero a five plus five C one a four v one. याद ये रखना है आपने कि जो यहाँ ए की वैल्यू आएगी उन दोनों को माइनस करके आएगी इसकी पावर, और जो वी आएगा वो इसके अकॉर्डिंग वेरी करता रहेगा। आप ऐसे भी देख सकते हो। ठीक है, five C two a three v square plus five C three a four sorry a four नहीं, a two v three plus five c four a one v four plus five c five, यहाँ पे ये जीरो हो जाएगा और वी फाइव, यहाँ तक आपका इसका एंड हो गया। और ये आप सॉल्व कर लो, आप चाहे यहाँ पे आपको कितनी भी एक्सपेंशन दी हो, ten twenty whatever, you got the answer by binomial theorem. That's why we use binomial theorem. Okay, clear? Now let's study some properties of binomial theorem. जो फर्स्ट प्रॉपर्टी है, so these are some properties. Total number of expansion of x plus a raised to power n is. Now a vary from, इसके जो सबसे पहले आप लिखो जो इसकी कांस्टेंट, ये जो आपके पास आता है, इसको टोटल आप कैसे लिख सकते हो, r is equal to n n, एक जनरल फॉर्म में हम इसको लिख रहे हैं, ठीक है, x n minus r a raised to power r, this is your general expansion. जब आप इसकी करते हो तो कुछ ऐसे आती हैं, यही हमने ओपन करके लिखी है इनकी वैल्यू पुट करके। तो r very करता है जीरो से लेके, ठीक है, और कहाँ तक होता है, n तक, तो एक टर्म जीरो भी हुई ना। सो इसकी टोटल नंबर ऑफ एक्सपेंशन जो भी आप करोगे वो n plus वन टर्म्स आएंगी हमेशा। जैसे यहाँ पे देख लो, a plus B का ओनली टू लिया था ना हमने, ओके, तो यहाँ पे कितनी टर्म्स आई, वन टू थ्री, थ्री आई, यहाँ थ्री था, वन टू थ्री फोर आई। इसको खोलोगे तो आप ये फाइव टर्म्स आएंगी, ये फाइव थी यहाँ सिक्स आएंगी, one two three four five six, six आई। यहाँ से हमें ये भी पता लग रहा है कि जितनी भी टर्म्स आएंगी, जो n की पावर है यहाँ पे वन है, तो जो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स आ रही हैं आपके पास वो आ रही हैं n plus one. एक कंक्लूजन ये आ रहा है हमारे पास। साथ में एक नई चीज ये है कि आप जितनी भी बार a की पावर देखो वो या b की जितनी भी टर्म्स हैं वो टू ही आएंगी इस केस में, two one one two v square, यहाँ थ्री है, three two plus one, one plus three, three, three आ रही हैं। फोर के केस में भी ऐसा ही होगा, पावर जो है वो हमेशा उसी नंबर में आएंगी, चाहे आप किसी भी फॉर्म में यहाँ दी गई हो, टोटल थ्री है तो थ्री ही आएंगी। एक चीज ये, और एक चीज ये भी है जो आपकी ए ए चीज है, ए ये कम होता जा रहा है, ए स्क्वायर था फिर एक पावर हुई, ठीक है, फिर यहाँ जीरो ही हो गई, और जो बी है यहाँ जीरो थी, यहाँ वन हुई, फिर यहाँ टू हुई, और जो वी है वो हमेशा इंक्रीज होता रहेगा। यहाँ से हमने तीन चीजें की कंपेयर, ठीक है, यहाँ से हमें तीन चीजों का पता चल गया कि Binomial Theorem में क्या क्या होता है। Now let's start again properties. तो n plus one है, टर्म्स आएंगी। अब यहाँ पे ज्यादा कुछ सोचने वाली बात नहीं, जैसे अगर मान लो यहाँ पे जरूरी नहीं x प्लस वाई ही आपके पास वेरिएबल हो, हो सकता है कुछ कांस्टेंट यहाँ एडेड हो, x प्लस ए हो, हो सकता है ना यहाँ पे, जैसे यहाँ पे एक्स ए लिया मैंने। सो, अगर हम x plus a raise to power n, okay, और x minus a raise to power n करें, उसमें कोई अगर आपको यहाँ पे मैं ये टर्म दे रही हूँ, अगर यहाँ पे मैं बोल दूँ कि माइनस वाई है, यहाँ पे x minus Y N है, तो आप इसको एक्सपेंड करके लिख सकते हो। वाई की जगह माइनस लगाना है और कुछ नहीं, अल्टरनेटिवली प्लस और माइनस आएंगे। अगर हम इन दोनों टर्म्स को प्लस कर दें, if you add these two terms you will get, जो आपके पास इवन वाली टर्म्स होंगी वो तो टू टाइम्स आ जाएंगी, लेकिन जो ऑड होंगी वो कैंसिल आउट हो जाएंगी। जैसे यहाँ पे माइनस आता मान लो, यहाँ तो नहीं आएगा, यहाँ आएगा माइनस वाई, तो यहाँ माइनस की टर्म आएगी, और टर्म्स है, और टर्म है। यहाँ अगर मैं माइनस वाई ले भी लूँ तो वाई स्क्वायर हो जाएगा, तो वाई आ जाएगा। थ्री वाली टर्म में ऑड आएगी, वहां पे ये नेगेटिव आएगा, तो ऑड टर्म नेग्लेक्ट हो गई सारी, ठीक है, और कुछ नहीं किया यहाँ पे। अब देखो x plus a raise to power n है माइनस, अगर इनको हम माइनस कर दें सो आपके पास साइन चेंज हो जाएंगे और जो इवन वाली हैं वो कैंसिल आउट हो जाएंगी और ऑड वाली आपके पास रह जाएंगी। ऐसे ही होगा ना कुछ, ठीक है। सो ये भी आपको समझ आ गया होगा। टू इसलिए क्योंकि ये डबल टाइम्स आएंगी दोनों में। One plus x raise to power अगर मैं माइनस वन ले लूँ तो अब इसमें आप सोच रहे होंगे पता नहीं कैसे होगा। So this is as simple as this. अब यहाँ पे n था तो n की पावर अगर आप माइनस वन लिख दो तो क्या प्रॉब्लम है, यहाँ माइनस वन आएगा, यहाँ माइनस वन आएगा। So values be like this. जैसे मैं लॉगरिथमिक फंक्शन को ऐड किया था ना, वहां पे भी इवन आउट का सिस्टम था, वैसे ही है कुछ, बट यहाँ पे Binomial Theorem का यूज हो रहा है। यहाँ पे अगर माइनस टू लिख लो, ये आपको Short Tricks के लिए भी हैं, आप इनको याद कर लीजिए, समझ लीजिए। आप यहाँ पुट करोगे सेम यही आएगा, आपको ये जनरल फॉर्म पता है, आप कोई भी एक्सपेंशन फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। सो this is, अब एक और चीज है, अगर आप यहाँ पे ये जो आपके पास एक्सपेंशन ली है हमने, यहाँ पे मान लो x plus y, x plus y is equal to this, अगर मैं यहाँ पे x और y की वैल्यू वन ले लूँ तो क्या होगा, तो यहाँ पे x y ये सब नेग्लेक्ट हो जाएंगे, है ना, और यहाँ पे और ये वन प्लस वन टू बन जाएगा, टू एन। तो क्वेश्चन कैसे ऐसा आ सकता है आपको c naught plus c two plus c one plus c two plus so on n तक कितनी वैल्यूज आएंगी, तो टू एन के बराबर आ रहा है। ये अकॉर्डिंग टू Binomial Theorem हमने चेक किया, सिर्फ हमने x is equal to y और y is equal to one, मतलब दो, दोनों वैल्यू हमने वन पुट कर दी तो ये टू एन के बराबर आ गया। ये भी आपने समझ लिया। सो अनदर ये है कि अगर n कोई इंडेक्स है, इंडेक्स मतलब जिसकी पावर जो है वो n है, यहाँ पे Binomial Theorem एक्सपेंड करने के लिए बोला जाए आपको, और साथ में मॉडुलस ऑफ x जो है लेस देन वन होना चाहिए, this is condition is very applicable, ठीक है।
Then ये आपके पास आंसर आएगा one plus n x n into n minus one over two. ये ज़्यादा कुछ नहीं है, वैसे ही एक्सपोनेंशियल जो आपकी Binomial Theorem है उस जो एक्सपेंशन हम करते हैं वही एक्सपेंड करके लिखा है, लेकिन यहाँ पे यहाँ पे होता आपके पास एन सी जीरो आता, फिर एन सी वन आता, फिर एन सी टू आता, तो इनको एक्सपेंड करके लिख दिया हुआ है एन की जगह। एक्स के यहाँ ये आएगा, यहाँ ये आएगा, ठीक है। और एन एथ टर्म जो होती है इसकी वो टी आर प्लस वन की फॉर्म में आती है। So this is your nth term for binomial expansion for this one plus x raise to power n. तो ये कुछ बेसिक बेसिक डिटेल्स ही आपको जानना जरूरी है। So let's start some tricks for you. Maximum ये क्वेश्चन आपको आता है to find number of terms in this binomial expansion. और भी कुछ भी एग्जाम्पल ऐसे मैं आपको एग्जाम्पल लेके बताती हूँ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बाइनोमियल एक्सपेंशन से इसको एक्सपेंड करेंगे, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, two x plus three y minus sorry three y minus four z whole power n, यानी कि एक को हम इकट्ठा लिख लेंगे, दूसरे को हम यहाँ पे लिख लेंगे। जैसे इसको हम मान लेते हैं put two x plus three y is equal to w, now you will get w minus four z power n. इसको आप एक्सपेंड कर लीजिए बाइनोमियल एक्सपेंशन से, कर सकते हो। एक चीज और, यहाँ पे अब आपके पास आ गया है कि ये चीज जो है वो इसके बराबर है, यानी कि आपको मैंने बताया कि जब हम एक्स किस चीज को एक्सपेंड करते हैं तो उनकी जो नंबर ऑफ टर्म्स आती है वो हमेशा एक ज्यादा आती है, एन प्लस वन आएगी वो, तो एन प्लस वन इसकी आ गई। अब हमने एक और बना लिया, अब इसको भी एक्सपेंड करके लिख दो, सॉल्व करोगे आप आगे, आपको आता है ये सॉल्व करने, आप करो इसको। बट अब इतना लंबा मेथड आप एग्जाम में तो कर नहीं पाओगे, कर पाओगे कि आप एक फर्स्टली किसी दो को एक्सपेंड करो फिर अनेक जो बनेगी उनको एक्सपेंड करो, दिस इज नॉट पॉसिबल। तो let's try some trick on this. So trick ये है, जैसे आपके पास होता है बाइनोमियल एक्सपेंशन है, जैसे a one a two plus so on a k, ये मैं आपको जस्ट एग्जाम्पल दे रही हूँ, ओके। अगर कुछ ऐसे है आपके पास तो इसका जब हम number of terms find out करते हैं वो कैसे आता है, फॉर्मूला मैं आपको सीधा बता रही हूँ, आप वहां यूज कीजिए और आपका क्वेश्चन सेकंड्स में आ जाएगा, ठीक है। That is n plus k minus one C k minus one, okay. अब यहाँ पे एन क्या है, n is this number of terms, k क्या है, नंबर ऑफ टर्म्स, कितनी टर्म्स है यहाँ पे, वन टू थ्री टर्म्स है, ओके।
So this formula is valid for this, find the number of terms. For example मैं यहाँ पे इसको करवाती हूँ, जैसे two x plus three y minus four z power n. So our formula use करें हम यहाँ पे, तो वो है n plus k minus one C k minus one, ये फॉर्मूला है। एन की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, वो हमें नहीं दी गई है एन, और प्लस के कितनी टर्म्स है, one two three, three terms हैं, minus one and C three minus one, this is n plus two C two. इसको एक्सपेंड करना आता है ना आपको, that is n plus two factorial divided by n plus two factorial minus two factorial and two factorial. Minus two factorial इसलिए किया क्योंकि हमारे पास फॉर्मूला होता है एन माइनस are, तो एन यहाँ पे कितना है, एन प्लस टू है ना। सो आइए अब यहाँ पे n plus two factorial divided by n factorial two factorial, ऊपर वाले को हम लिख सकते हैं n plus two n plus one and n factorial, n factorial यहाँ आ जाएगा, एन फैक्टोरियल से एन फैक्टोरियल कैंसिल और divided by two. This is your number of terms, very easy and very quick. यहाँ तो मैंने आपको एक्सप्लेन करके समझाया, लेकिन आपको मेथड पता है, ये पुट कीजिए आपके पास आ जाएगा, Combination आपको फाइंड आउट करना आती है। Let's take another example on to find the number of terms. One plus two x minus seven y plus d power six. Is it complicated? No, because अब यहाँ पे आप सोच रहे हो कि माइनस है तो माइनस की जगह हम क्या लेंगे, नेग्लेक्ट माइनस। यहाँ भी था, नेग्लेक्ट किया हमने, सिर्फ कंसंट्रेट करना है अपने फॉर्मूले के ऊपर। So that is n plus k only, इसको आप मैक्सिमम Short Tricks में ही यूज कीजिए, जब आपके पास बोर्ड एग्जाम होते हैं, प्लस टू के भी होते हैं, वहां भी यूज होते हैं ये चीजें, तो वहां तो आपको पूरा ही सिस्टमेटिक वे में करना पड़ेगा, जस्ट फॉर एमसीक्यूज। ओके, सो यहाँ पे एन है सिक्स प्लस टर्म है one two three four, four minus one C four minus one, that is कितनी आई यहाँ पे सिक्स प्लस यहाँ पे आ जाएगा आपके पास नाइन सी थ्री। तो नाइन सी थ्री को आप फाइंड आउट कर सकते हो ना, nine into eight into seven, और बाकी कट हो जाएंगे आपके पास नीचे आपके पास three into two into one, three three, that is your answer is, आप इनको मल्टीप्लाई कीजिए, your answer is eighty four. Okay, अब रट के तो मैं नहीं आई हूँ ना, यहीं पे आपके सामने कर, आप भी कोई क्वेश्चन लीजिए और दोनों तरीकों से करके देखिए, आंसर सेम आएगा। एक एग्जाम्पल और करते हैं, seven x minus four plus y minus w plus g raise to power twenty. So क्यों ना आप वीडियो पॉज करके खुद इसको ट्राई करो, फिर आप आंसर मैच करो। Let's try this. Formula वही है, n plus K minus one C K minus one. N है ट्वेंटी, के है आपके पास one two three four five, five terms है, minus one C five minus one that is twenty four C four. इसको आप सॉल्व कर लीजिए, आता है ना सॉल्व करने, twenty four into twenty three into twenty two into twenty one, बाकी जो है तो ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फैक्टोरियल हम कट कर देंगे, नीचे फोर फैक्टोरियल आपके पास बच जाएगा। इसका आंसर आएगा वन जीरो सिक्स टू सिक्स। ये आप खुद सॉल्व कर लीजिए, सॉल्व करना आपको आता है, माइनस प्लस करना। आपके वो काम देती हूँ मैं, ये वाला पार्ट खुद कीजिए। Seven x minus five plus a power ten. यहाँ पे आपने number of terms find out करके कमेंट करना है और मुझे बताना है आपको समझ आ भी रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। Let's try another trick. Next type is to find the coefficient of this, this and this. इस टाइप के भी क्वेश्चन आपको काफी बार आ चुके हैं, मैक्सिमम सिलेबस में आता है, मैक्सिमम इसी HPTGT की बात नहीं है, मैक्सिमम टेस्ट जितने भी हम मैक्सिमम देते हैं वहाँ पे Binomial Theorem का काफी क्वेश्चंस आपको आता है। तो ये भी आता है फाइंड द कोफिशिएंट। तो इसका कोफिशिएंट फाइंड करना आपको पहले तो इसको एक्सपेंड करो, फिर आप इसमें से ये कोफिशिएंट फाइंड आउट करो, very typical. So let's try trick. So trick क्या है, अब आपके पास है, आपको चाहिए फर्स्ट टर्म है ए फाइव लगा दो, फाइव चाहिए ना आपको, वी आपको सेवन चाहिए, तो यहाँ बी की जगह फाइव वी पावर सेवन, यहाँ माइनस we है, ये भी याद रखना, माइनस फाइव वी सेवन, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आएगा, सी, जो टोटल होता है वही आता है ना ट्वेल्व, और यहाँ पे आती है आर की value that is twelve C seven, यही आता है ना। So expect sorry so A five और वी सेवन का हमें कोफिशिएंट फाइंड आउट करना था, वो कितना आएगा ट्वेल्व सी सेवन, और यहाँ पे आ जाएगा minus five. So this is your answer. Is it tricky? No, because हमें सिर्फ इतना चाहिए। और ट्वेल्व सी सेवन का आप निकाल सकते हो, Combination आपको आती है फाइंड आउट करनी। जैसे ये नेक्स्ट है और इजी आपको समझ आ जाएगा, twelve x square plus three y cube और नाइन, आपको इसका कोफिशिएंट फाइंड आउट करना है। सो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर वैसे लिख लो, थ्री वाई क्यूब भी वैसे लिख लो आप, ओके। हमें फाइंड आउट करना है एक्स सिक्स का, तो इसको बनाने के लिए हमें थ्री से मल्टीप्लाई करना है तभी सिक्स बनेगी, इसको बनाने के लिए थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तभी ये नाइन बनेगी। और यहाँ क्या आएगा नाइन सी, और जो इसकी पावर होती है वही आती है ना, तो इसकी पावर कितनी है यहाँ पे, यहाँ थोड़ा मिस्टेक हो गई थी, यहाँ पे माइनस फाइव we है इसमें, तो हमें इसका ही कॉफिशिएंट, यहाँ पे माइनस फाइव सेवन आएगा ही आएगा, ट्वेल्व सी फाइव सेवन आएगा।
सो यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे मैं कहाँ थी, थ्री, ये आ जाएगा nine C three. So this is your coefficient, x square और बाई का बाई नाइन का चाहिए था हमें, उसको अलावा जो भी आपके पास बचेगा वो इसका कोफिशिएंट आ जाएगा, that is nine C three and यहाँ पे twelve into two, sorry twelve into three, ठीक है, और पावर इनकी कितनी है वो लिख देनी है आपने थ्री, ठीक है। This is your coefficient, इसको सॉल्व कर सकते हो आप आसानी से, ये वाला पार्ट आप खुद करेंगे। ओके, समझ आ गया आपको। हमने सिर्फ वो जो दी होंगी उनको बनाना है यहाँ पे, और ये तो आपको पता ही होता है कैसे आता है। यहाँ पे एन की वैल्यू आती है और यहाँ पे एन माइनस are की वैल्यू आती है, that's simple. Okay, let's try another trick. So इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं कुछ, जैसे find the term which is independent of x, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं ना आपको। सो, कुछ ऐसे होंगे आपको थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगे, पहले तो आप उसको एक्सपेंड करके लिखो, this is very complicated. Let's try short trick. Now अगर आपके पास यहाँ पे ये इस फॉर्म में होते हैं ना, ये A x P plus R over B x Q ऐसे आएंगे, तो यहाँ पे हमारे पास फॉर्मूला होता है N P divided by P plus Q, इसको आप याद रखो बस, ये फॉर्मूला आपको आ गया। आप किसी भी टर्म का बता सकते हो कि कौन सी टर्म जो है वो वहां पे इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स आएगी, ठीक है। तो let's try this trick in this. तो एन यहाँ पे क्या है सिक्स, पी यहाँ पे क्या है P is here that is two, and Q क्या है यहाँ पे, यहाँ पे वन आएगा, यहाँ पे कुछ है नहीं तो वन ही होती है, Q is equal to one. यहाँ पे पुट कर लो, R is equal to N into P, six into two divided by two plus one which is equal to four. So इसका मतलब है R is equal to आ गया आपके पास फोर, लेकिन जो हमारी जनरल टर्म आती है आपकी उसमें बाइनोमियल की वो टी आर प्लस वन होती है, तो इसका मतलब है four plus one that is T five. इसका मतलब क्या आया कि जो फिफ्थ टर्म आएगी इस एक्सपेंशन को एक्सपेंड करके वो आपकी इंडिपेंडेंट होगी एक्स से, वहां पे एक्स नहीं होगा। अगर कई बार क्वेश्चन आगे पूछा जा सकता है कि हाँ आप फिफ्थ टर्म आ गई तो आप इसको फिफ्थ टर्म फाइंड आउट कीजिए क्या होगी, तो वो आप फॉर्मूला आपको पता है, which is what is the formula of this, that is this. तो यहाँ पे आप फाइव पुट करके आप यहाँ पे जनरल फाइव की वैल्यू निकाल सकते हो। ओके, इजी है। So let's try this trick on this question also. अब यहाँ पे एन कितना है, टेन है, यहाँ पे एन रूट एक्स है, मैंने इसको वन बाई टू में लिख दिया, उसमें प्रॉब्लम नहीं है, एक्स की पावर इतनी होगी, p is equal to one by two and q is two, ठीक है, सिंपल है। आर की वैल्यू कितनी आएगी, n into P, ten into one by two divided by one by two plus two, this is five and this is five by two. So five से फाइव कैंसिल और कितनी वैल्यू आई two, r is equal to two. तो ये मत लिख देना वहां जाके कि टू आया तो सेकंड टर्म इंडिपेंडेंट होगी, आर को करना है r plus one, that is that means third term is independent of x.
सिंपल है, फॉर्मूला याद करो, सिंपल हो जाएगा। अब ये वाला पार्ट आप खुद करेंगे, two x plus one by three x raise to power x. तो यहाँ पे आपने एक्स की ऐसी टर्म फाइंड आउट करनी है जो इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स होगी, ठीक है। ये ट्रिक भी हमने कर ली, कोफिशिएंट हमने फाइंड आउट करना सीख लिया, इंडिपेंडेंट टर्म हमने फाइंड आउट करना सीख ली, अब हमने number of find out number of terms भी हमने फाइंड आउट करना सीख ली। अब एक और ट्रिक है, let's try that. Now trick is, firstly question पे फोकस कीजिए, फिर हम इसकी शॉर्ट ट्रिक बताएंगे। तो आपके पास जो दिया हुआ है वन प्लस एक्स एन, इसके कोफिशिएंट जो है इसको एक्सपेंड करोगे तो ये कोफिशिएंट है। आपसे पूछा है कि इनकी वैल्यू क्या आएगी, अगर इनकी जगह ये कोफिशिएंट होते तो आपकी वैल्यू क्या आएगी। सो, यहाँ पे भी हम ट्रिक यूज करेंगे। क्या आपने क्या करना है, n is equal to two तक ये देखना है। n is equal to का मतलब ये नहीं कि टू टर्म्स, मतलब ये कि टू सी टू आना चाहिए। यहाँ पे n भी है, सॉरी, यहाँ टू सी टू आना चाहिए, वहां तक आपने इसको ओपन करके लिखना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे तो हमें फर्स्ट टू टर्म्स में ही हो जाएगा, जैसे इसको तो हम ऐसे लिखते हैं ना, n C one plus n C two, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यहाँ लिखा नहीं गया है बस, और कुछ नहीं है, ये चीजें हैं। अब यहाँ पे इनकी वैल्यूज क्या है, that is N C one, यहाँ पे है two N C two, N हमने लिया हुआ है टू, तो आ जाएगा two C one plus two and two two C two, यहाँ तक लेना है, तभी बोल रही थी क्योंकि ये कट हो जाएगा आपका, फिर ये वन आ जाएगा। ओके, तो टू सी वन को हम फैक्टोरियल लिखें तो आपके पास क्या आता है, two plus two into one is equal to four. अब फोर यहाँ आ गया। अब आपने चेक करना है जो आपके ऑप्शन दिए हुए हैं वहां पे फोर कहाँ आएगा। जैसे यहाँ आ जाएगा four, four into two power four, ये तो एट आ जाएगा, और सिक्सटीन आ जाएगा। यहाँ पे two into two raise to power two minus one one, that is four. लो आपका आंसर आ गया। यहाँ पे वेरी कर रहा है, फिट है। आप चाहे तो आगे सॉल्व कर सकते हैं, two one is one that is one, two आएगा यहाँ पे भी, यहाँ पे सॉरी एन माइनस वन भी है यहाँ पे, ठीक है। So option is two, easy है ना, n is equal to two. Let's try another example. अब यहाँ पे ही है, अब आपसे पूछा है two C one plus three C two plus so on n plus one C n. अब यहाँ पे आपको n is equal to two तक देखना है। अब ये मत सोचना कि दो टर्म में ले लिए आप, और ये ट्रिक ओनली जो आपके एमसीक्यू उनमें ही वैलिड होगी, क्योंकि आपको जल्दी जल्दी करने होते हैं ना एग्जाम्स में। सो वहां पे n is equal to two मतलब ये नहीं कि टू टर्म्स हैं, आपने तब तक देखना है जब तक टू सी टू ना बन जाए आपके पास। तो ये वाली चीज है एन सी जीरो, यहाँ पे two n C one plus three n C two, यहाँ टू पुट करोगे तब आएगा, तो हमें थ्री टर्म्स लेनी पड़ेंगी, ठीक है। एन है यहाँ पे two, two C zero, two, two C one, three, two C कर दी थी। Two C one is one, two into two plus three that is Two into two four and four plus three seven and eight, eight आएगा। एट हमें चेक करना पड़ेगा। ओके, सो फर्स्टली आप यहाँ पुट करो, so two com two into two four, यहाँ पे आ जाएगा टू प्लस थ्री, ठीक है, थ्री इंटू टू सिक्स, यहाँ भी नहीं आ रहा है। और फिर यहाँ पे n plus two is two in four and two in two minus one two, that is eight. This is your answer. यहाँ पे चेक कर लो आप, two plus two four, two raise to power n two two, ये सिक्सटीन आ जाएगा। तो ओनली इसमें आ रहा है आपका आंसर। कितने सिंपल से क्वेश्चन बना दिए हमने इनको शॉर्ट ट्रिक से समझ के। कुछ प्रॉपर्टीज हैं ये भी याद रखनी है आपको, कुछ इस टाइप के भी क्वेश्चन आ सकते हैं, ऐसा नहीं कि आपको यही टाइप के क्वेश्चन आएंगे जो मैंने करवाए, ये जस्ट आपको समझने के लिए है। ट्रिक्स हमने देख ली, find of to find the number of terms कैसे आता है उसके लिए हमने शॉर्ट ट्रिक लगा ली। सेकंड कोफिशिएंट हमने कैसे फाइंड आउट करना है वो हमने देख लिया ईजी वे में। इंडिपेंडेंट टर्म्स कैसे फाइंड आउट करनी है वो आपने देख लिया। अब मैं कुछ आपको क्वेश्चंस देती हूँ, आप खुद ट्राई करना उनको, फिर मेरे को बताना आपको समझ आया या नहीं आया, ठीक है। सो, पहले मैंने आपको दो क्वेश्चन दे दिए, थ्री हो गए, फाइव क्वेश्चन है आपके लिए, आपने ये करने हैं। ये मैं आपको करवा देती हूँ। जैसे अब मैंने आपको बोला था जब हमने इसको स्टार्ट किया कि यहाँ पे x जो है मॉड वो वन से कम होना चाहिए, ठीक है। तो अब आपके पास क्वेश्चन है ये, तो यहाँ पे हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, यानी कि mod of six three x is less than one. अब आपको चाहिए x यहाँ पे, इस केस में x किससे कम होगा ये देखना है ना आपने। सो सिक्स यहाँ चला जाएगा, minus three x, six mod है आपके पास, तो थ्री एक्स सिक्स और x जो आएगा वो लेस देन टू आएगा, तो इसका आंसर होगा टू। बाकी ये आपको सॉल्व करना बताया, ये आप करोगे। कोफिशिएंट फाइंड आउट करना है आपने ए सेवन वी ट्वेंटी का इस केस में। सो, आज के लिए इतना ही। होप आपको ये पूरा क्लियर कॉन्सेप्ट हो गया होगा with short tricks. Short tricks हमने कर ली आज आपके लिए Binomial Theorem की, ये कंप्लीट हो गया हमारा। Opinions and also what you want to study. Okay, तो आज के लिए इतना ही। Like, share and subscribe my channel so that you never miss any update. Thank you, keep supporting.